Tally Prime को ओपन कर लेते हैं। अब यहाँ से कुछ बेसिक्स लेजर की हमें रिक्वायरमेंट है इस अकाउंटिंग को मेंटेन करने के लिए। तो गेटवे ऑफ Tally से अगर आपको लेजर क्रिएट करना है तो क्रिएट पे जाइए, then laser पे आपको जाना है। मैंने ऑलरेडी क्रिएट किया है, मैं आपको शो करती हूँ कि किन किन लेजर की रिक्वायरमेंट आपको होगी। सबसे पहले हमने वो कंपनी क्रिएट कर ली है जिनको हम सेल करेंगे, यानी कि जो हमारे बायर्स हैं, जो हमारे डेटर्स हैं। तो यहाँ पे मैंने मैन पावर कंपनी क्रिएट कर लिया है under group sundry debtors. Maintain balances bill by bill, इसको हम यस रखेंगे। और जो पार्टी का एड्रेस है वो फुल एड्रेस आपको यहाँ पे फिल करना है। State, pin number, GST number, ये सारी इंफॉर्मेशन पार्टी की फिल कर लीजिए करेक्टली एंड इसको सेव कर लीजिए। उसके बाद जो नेक्स्ट लेजर हम क्रिएट करेंगे टीडीएस रिसीवेबल का। अब यहाँ पे जो ग्रुप हमें सेलेक्ट करना है करेंट असेट्स, क्योंकि अगर आप मैन पावर सर्विस देते हैं तो ये अंडर कॉन्ट्रैक्टर के अंडर में आता है, तो सामने वाली पार्टी जो आपके बायर हैं वो टीडीएस डिडक्ट करेंगे, तो इसीलिए यहाँ पे हमें बुकिंग करनी है, हम टीडीएस को रिसीव करेंगे, इसीलिए हम इसका लेजर अंडर करेंट असेट्स के करेंगे। और उसके बाद यहाँ पे आपको बैंक का लेजर भी क्रिएट कर लेना है अंडर बैंक अकाउंट, और जो आपके बैंक का अकाउंट नंबर है, आईएफएस नंबर है, सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे बैंक से रिलेटेड फिल करके इस लेजर को आप सेव कर लीजिए। तो इस तरीके से जो बेसिक्स लेजर थे उनको हमने क्रिएट कर लिया है। अब चलिए गेटवे ऑफ Tally से हमें we press करना है और यहाँ पे मैं आपको बताऊंगी कि कैसे हमें एंट्री करनी है। तो चलिए एंट्री करना स्टार्ट कर लेते हैं। अब देखिए जो मैन पावर सर्विस है ये आप वैल्यू वाइज भी, अ, सर्विस की एंट्री कर सकते हैं सेल की, और अगर आप चाहें तो आइटम वाइज भी कर सकते हैं। आइटम वाइज करने के लिए अगर आपको पार्टी को शो करना है कि आपने कितने मैन पावर प्रोवाइड किए हैं तो आप वैसे भी एंट्री कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको शो करूंगी कि अगर आप नंबर वाइज, यानी कि अगर आप शो करना चाहते हैं अपने इनवॉइस में कि कितने आपने मैन पावर प्रोवाइड किया है, तो उसके लिए कैसे आपको आइटम वाइज एंट्री करनी है मैन पावर की, वो हम देखने वाले हैं। तो गेटवे ऑफ Tally से we press करके सेल्स लेजर सेलेक्ट कर लीजिए, डेट चेंज कर लीजिए, पार्टी का अकाउंट सेलेक्ट कर लीजिए, नहीं है तो यहाँ से ऑल्ट सी प्रेस करके आप क्रिएट भी कर सकते हैं। सेल्स लेजर में सेल्स कर लीजिए सेलेक्ट। अब आप यहाँ देखिए सेल्स लेजर कैसे क्रिएट करना है, अंडर सेल्स अकाउंट के जीएसटी उसके ऊपर एप्लीकेबल होगा और सर्विसेज वाला सेलेक्ट करके सेव कर लीजिए। अब यहाँ देखिए नेम ऑफ आइटम, तो यहाँ पे आपको आइटम क्रिएट करना है मैन पावर का। तो यहाँ पे कैसे क्रिएट करना है वो भी मैं आपको शो करती हूँ। यहीं से ऑल्ट सी आपको प्रेस करना है अगर आप न्यू आइटम क्रिएट करना चाहते हैं मैन पावर का, तो ऑल्ट सी प्रेस कर लीजिए।
लेजर आपको कैसे क्रिएट करना है, अब यहाँ आप देखिए जो अंडर है वो आप प्राइमरी रखेंगे। अब जैसे आप देख सकते हैं मैंने मैन पावर में एंड में मेल मेंशन किया है। अगर आप चाहें तो मेल कितना स्टाफ आपने प्रोवाइड किया है वो भी कर सकते हैं। ऑल्ट सी प्रेस करके यहाँ पे आप यूनिट क्रिएट कर लीजिए। अगर आप नंबर में कर रहे हैं तो नंबर में भी कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे हमें सेलेक्ट करना है कि जीएसटी इसके ऊपर एप्लीकेबल होगा, तो हमें यहाँ पे जीएसटी एप्लीकेबल करना है और इस पे जो जीएसटी डिटेल है यस कर लीजिए। इसका जो एसएससी कोड होता है मैन पावर का उसको आपको फिल करना है। टैक्सेबल में टैक्सेबल लीजिए, eighteen percent tax rate apply करते हुए इसको सेव कर लेना है। तो यहाँ पे हमने पहला जो स्टॉक आइटम है मैन पावर का वो क्रिएट कर लिया है। क्वांटिटी कितनी है, जितनी भी क्वांटिटी आप मेल स्टाफ प्रोवाइड करेंगे, मैन पावर प्रोवाइड करेंगे वो स्टाफ कर लीजिए और सैलरी आप कितना उनको देना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आप फिल कर लीजिए। इसी तरीके से ऑल्ट सी प्रेस करके अगर आप फीमेल का अलग से क्रिएट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप मैन पावर ब्रैकेट में फीमेल कर सकते हैं और यूनिट में आप नंबर सेलेक्ट कर लीजिए और जीएसटी इसके ऊपर एप्लीकेबल रहेगा। सेट अल्टर जीएसटी में यस करके एसएससी कोड इसका कर लीजिए फिल, टैक्सिबिलिटी में टैक्सेबल आएगा और इसके ऊपर 18% टैक्स रेट अप्लाई करते हुए आपको इस स्टॉक आइटम को सेव कर लेना है। तो हमने यहाँ पे दो स्टॉक आइटम क्रिएट किए हैं मैन पावर के, मेल के लिए अलग से, फीमेल के लिए अलग से। अगर आप चाहें तो कॉमन भी क्रिएट कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो इस तरीके से भी क्रिएट कर सकते हैं जिससे मैं स्क्रीन पे आपको शो कर रही हूँ। तो टोटल हमने यहाँ पे जो मैन पावर प्रोवाइड किया है, मेल हमने थ्री किया है और फीमेल हमने यहाँ पे फाइव किया है। तो इस तरीके से अब यहाँ पे हम इसको इसके ऊपर टैक्स रेट अप्लाई करेंगे। तो टैक्स का भी लेजर आपको ऑल्ट सी प्रेस करके कैसे क्रिएट करना है आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। इसके ऊपर 18% टैक्स रेट अप्लाई है तो यहाँ पे हम output C G S T at the rate nine percent create करेंगे और यहाँ पे जो ग्रुप है वो आपको करना है ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस, उसके बाद जीएसटी एंड सेंट्रल टैक्स। अब उसी तरीके से हम output S G S T at the rate nine percent का लेजर क्रिएट कर लेंगे under group duties and taxes then GST और एस जी एस टी कर रहे हैं इसलिए हम स्टेट टैक्स को सेलेक्ट कर लेंगे। इस तरीके से देखिए हमारा जो इनवाइस है वो कंप्लीट रेडी हो चुका है। One one five nine three hundred का हमारा इनवाइस है। प्रिंट पे क्लिक कीजिए, देन करेंट पे एंड प्रीव्यू पे, तो आप देख सकते हैं आपके इनवाइस का प्रिंट प्रीव्यू कुछ इस टाइप से शो होगा जैसे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। यहाँ पे आपको अलग से मेल एंड फीमेल शो हो रहा है कि कितना आपने मेल प्रोवाइड किया है मैन पावर, कितना आपने फीमेल मैन पावर प्रोवाइड किया है। तो इस तरीके से आप कॉमन भी कर सकते हैं और मेल फीमेल वाइज भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने नंबर वाइज देखा, अगर आप मैं मैन पावर प्रोवाइड कर रहे हैं नंबर वाइज तो इस तरीके से एंट्री करनी है और अगर आप directly value wise service provide करना चाहते हैं तो उसकी भी एंट्री आप कर सकते हैं। चेंज मोड पे जाके अकाउंटिंग इनवाइस सेलेक्ट कर लीजिए, उसके बाद यहाँ पे डेट चेंज कर लीजिए, पार्टी का जो अकाउंट नंबर है, पार्टी का जो नेम है वो सेलेक्ट कर लीजिए।
और यहाँ पे हमें एक लेजर क्रिएट करना पड़ेगा मैन पावर सर्विस का। तो ऑल्ट सी प्रेस करके यहीं से हम मैन पावर सर्विस का जो है लेजर क्रिएट करेंगे और ग्रुप हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे इनडायरेक्ट इनकम, क्योंकि जो हम मैन पावर सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं वो आपके बिजनेस के लिए इनकम का सोर्स है, इसलिए इसका जो ग्रुप है वो इनडायरेक्ट इनकम हम सेलेक्ट करेंगे। जीएसटी इसके ऊपर एप्लीकेबल होगा एंड सेल ऑल्टर जीएसटी यहाँ पे यस प्रेस करना है आपको। एंड इस प्रोडक्ट का जो एसएससी कोड है वो फिल कर लीजिए। नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन आपको शो हो रहा है तो यहाँ पे नॉट एप्लीकेबल आपको तब रखना है जब आप इंटर स्टेट इस सर्विस को सेल करेंगे, और इंटर स्टेट नहीं सेल करेंगे, अगर लोकल में करेंगे तो सेल्स टैक्सेबल को सेलेक्ट कर लीजिए। 18% इसके ऊपर टैक्स रेट है तो 18% टैक्स रेट अप्लाई करते हुए सर्विसेज सेलेक्ट कर लीजिए और सेव कर लीजिए। अब यहाँ पे टोटल वैल्यू आपको डाल देनी है कि कितने का आप मैन पावर का जो इनवॉइस जनरेट कर रहे हैं। लेट्स टेक एन एग्जांपल 15,000 का, तो 50,000 कर सकते हैं आप। यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन का ऑप्शन भी मिलता है, अगर आप चाहें तो यहाँ पे मेंशन भी कर सकते हैं कि जो मैन पावर आप कर रहे हैं उसमें मेल कितने हैं, फीमेल कितने हैं, तो वो भी आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। अब इसके ऊपर हम टैक्स अप्लाई करेंगे, C G S T nine percent and S G S T nine percent. तो नाइन नाइन परसेंट हमने टैक्स रेट अप्लाई कर दिया है और इसको हम सेव कर लेंगे। तो इस तरीके से अगर आप हाउस कीपर या फिर मैन पावर का सर्विस जो है वो प्रोवाइड करते हैं तो आपको कैसे स्टॉक नंबर वाइज करना है वो मैंने पहले बताया, और सेकेंडली मैंने आपको बताया कि कैसे आपको वैल्यू वाइज करना है। चलिए अब लेजर्स को ओपन करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे लेजर में ओपन कर लेती हूँ मैन पावर कंपनी का। तो यहाँ देखिए दोनों इनवाइसेस हमें शो हो रही हैं, जो पहले मैंने आइटम वाइज किया था, सेकेंडली वैल्यू वाइज किया था। टोटल वैल्यू इसकी है two lakh eighteen thousand three hundred rupees, इतना हमें इस पार्टी से लेना। अब ये जो हमने सर्विस प्रोवाइड की है, जो सेल की है, वो under TDS contractor service के आता है। तो यहाँ पे पार्टी जो सामने वाली पार्टी है वो टीडीएस डिडक्ट करेगी। तो यहाँ देखिए जो टीडीएस का सेक्शन है वन नाइन्टी फोर सी इस पे एप्लीकेबल होगा। उसमें देखिए जो थ्रेशोल्ड लिमिट है थर्टी थाउजेंड सिंगल बिल के लिए है और one lakh rupees aggregate year, पूरे साल में अगर किसी एक पार्टी से आप वन लाख रुपीज़ तक का सर्विस लेते हैं, सर्विस देते हैं तो वहाँ पे आपका टीडीएस डिडक्ट होगा, या फिर सिंगल बिल थर्टी थाउजेंड का है तो वहाँ पे टीडीएस आपका डिडक्ट होगा। टीडीएस का जो रेट है वो दो रेट है, one percent individual and H U F के लिए है, टू परसेंट अगर आप कंपनी एंड पार्टनरशिप हैं। तो हमारी ये कंपनी है तो सामने वाली पार्टी हमारा two percent T D S deduct करेगी। अब टू परसेंट टी डी एस जो है वो एसेसेबल वैल्यू के ऊपर डिडक्ट होगा। तो जो एसेसेबल वैल्यू है one lakh thirty five thousand है, तो one lakh thirty five thousand का Two percent twenty seven hundred rupees होता है। तो सामने वाली पार्टी जब इस बिल के अगेंस्ट पेमेंट करेगी तो twenty seven hundred rupees deduct करके पेमेंट करेगी। अब चलिए पेमेंट हम रिसीव कर लेते हैं, कैसे हमें रिसीव करना है उसकी एंट्री चलिए देख लेते हैं। यहीं से आपको ऑल्ट ए प्रेस करना है और राइट हैंड साइड से रिसिप्ट वाला वाउचर सेलेक्ट कर लीजिए, डेट चेंज कर लीजिए जिस भी डेट में आप पेमेंट रिसीव कर रहे हैं। यहाँ पे जिस पार्टी से रिसीव कर रहे हैं उसका लेजर हम सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे टोटल अमाउंट हम जो है वो क्रेडिट कर लेंगे अगेंस्ट किस बिल के रिसीव कर रहे हैं वो। उसके बाद यहाँ देखिए डेबिट क्या हो जाएगा, टीडीएस रिसीवेबल। तो टीडीएस का जो अमाउंट है वो ट्वेंटी सेवन हंड्रेड रुपीज़ था, two percent one lakh thirty five thousand के ऊपर। अब यहाँ पे जो हमारे बैंक में जो पेमेंट आया है वो आया है one fifty six six hundred का और twenty seven hundred T D S हमारा रिसीव हमने कर लिया है। अब यहाँ देखिए जो सेकेंड बिल है fifty thousand plus G S T है, तो टीडीएस इसके ऊपर डिडक्ट होगा फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर। टोटल वैल्यू के ऊपर टीडीएस डिडक्ट नहीं होता है, जो असेसेबल बेसिक वैल्यू होती है उसके ऊपर टीडीएस डिडक्ट होता है। तो चलिए अब पार्टी जब इस बिल के अगेंस्ट में पेमेंट करेगी टीडीएस डिडक्ट करके, तो कैसे एंट्री करनी है, रिसिप्ट वाउचर सेलेक्ट कर लीजिए, पार्टी का लेजर डिडक्ट, आपको यहाँ पे पार्टी का लेजर सेलेक्ट करना है और टोटल अमाउंट जो है हम क्रेडिट कर देंगे फिफ्टी नाइन हंड्रेड अगेंस्ट जो इनवाइस नंबर है वो सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे टीडीएस रिसीव कितना हम करेंगे, फिफ्टी थाउजेंड का टू परसेंट वन थाउजेंड और हमारे बैंक में आएगा फिफ्टी एट थाउजेंड। तो यहाँ देखिए पार्टी का जो लेजर आप देख सकते हैं नील हो चुका है। और यहाँ से मैं आपको शो करती हूँ जो टीडीएस रिसीवेबल वाला लेजर है उसको हम ओपन कर लेते हैं। अब आप यहाँ देखेंगे तो टीडीएस रिसीवेबल में twenty seven hundred and one thousand, total thirty seven hundred rupees जो है वो हमें टीडीएस रिसीव होगा। चलिए बैलेंस शीट को ओपन कर लेते हैं। करेंट असेट्स में आप जाएंगे, सन्ड्री डेटर्स में जाएंगे तो आपको यहाँ पे शो होगा जो हमने सेल किया था और जो हमारा टीडीएस रिसीवेबल है तो टीडीएस रिसीवेबल यहीं पे आपको शो हो रहा है। यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे तो आपको जो टीडीएस अमाउंट रिसीव करना है, जब आप अपनी रिटर्न फाइल करेंगे तो इसको आप एडजस्ट कर सकते हैं। इस तरीके से आप भी अकाउंटिंग कर सकते हैं Tally Prime में। Tally Prime को ओपन कर लीजिए। अब सबसे पहले कुछ बेसिक्स लेजर है वो हमें क्रिएट करने हैं। तो गेटवे ऑफ टैली से क्रिएट एंड then laser पे आप क्रिएट कर सकते हैं लेजर को। मैंने ऑलरेडी क्रिएट किया है तो मैं आपको शो करती हूँ कि कैसे आपको लेजर को क्रिएट करना है। सबसे पहले हम लेजर क्रिएट करेंगे एम्प्लॉय के सैलरी नेम वाइज। तो यहाँ पे मैंने सुमन सैलरी अकाउंट क्रिएट किया है इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस ग्रुप के अंडर में। सेकेंड लेजर हम क्रिएट करेंगे Suman salary payable account under current liabilities के। और उसके बाद थर्ड लेजर हम क्रिएट करेंगे जो कि हम एम्प्लॉय को जो सेल इनवाइस काटेंगे उसके लिए सुमन नाम से अंडर सनरी डेटर्स के। तो तीन बेसिक्स लेजर थे जिनको हमने क्रिएट कर लिया है। अब मैं आपको शो करती हूँ कि सबसे पहले हम सैलरी बुकिंग की एंट्री करेंगे।
तो एवरी मंथ के एंड में हम सैलरी प्रोविज़न की एंट्री पास करते हैं, तो आपको डेट को चेंज कर लेना है। सपोज़ कीजिए अगर हम नवंबर मंथ की सैलरी को बुक करेंगे तो नवंबर मंथ की सैलरी हम नवंबर मंथ के एंड में बुक करते हैं, यानी कि थर्टी नवंबर को हम बुक करेंगे जर्नल वाउचर के थ्रू। अब यहाँ पे हमें डेबिट क्या करना है, हमने करना है डेबिट सुमन सैलरी अकाउंट। तो सुमन की सैलरी सपोज़ कीजिए फिफ्टी थाउजेंड है, तो फिफ्टी थाउजेंड हम यहाँ पे कर देंगे डेबिट और सुमन सैलरी पेबल अकाउंट हो जाएगा क्रेडिट। नरेशन में आप मार्क कर सकते हैं कि salary book for the month of November. इस तरीके से सबसे पहले हमने सैलरी बुक कर लिया है। अब उसके बाद सपोज़ कीजिए कि एम्प्लॉई कुछ प्रोडक्ट या कुछ सामान अपने कंपनी से ही लेता है और कहता है कि मैं सैलरी में इसका जो पेमेंट है वो मेरे सैलरी से डिडक्ट कर लेना। तो यहाँ पे हम सेल इनवॉइस जनरेट करेंगे, जो भी एम्प्लॉय जो भी प्रोडक्ट लेंगे तो उसका प्रॉपर एक सेल इनवॉइस हम बुक करेंगे। सबसे पहले आपको डेट को चेंज कर लेना है और डेट चेंज करने के बाद यहाँ पे हम जो पार्टी का लेजर हमने क्रिएट किया था सुमन नाम से, उसको हम सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद यहाँ पे जो भी प्रोडक्ट वो परचेस करने वाले हैं उस प्रोडक्ट को आपको सेलेक्ट कर लेना है, रेट, क्वांटिटी और उसके ऊपर आपको टैक्स अप्लाई कर देना है और इस तरीके से आपका इनवॉइस जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरीके से जो एम्प्लॉय ने आपसे कंपनी से परचेस किया है उसके लिए हम एम्प्लॉय को सेल इनवॉइस देंगे। तो अब मैं आपको शो करती हूँ एम्प्लॉय का लेजर हम देख लेंगे। तो चलते हैं गो टू में और यहाँ से हम लेजर ओपन कर लेते हैं जो हमने एम्प्लॉय के नेम वॉइस यानी कि सुमन नाम से लेजर क्रिएट किया था उसको देख लेते हैं। तो यहाँ जब आप एम्प्लॉय का लेजर ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पे एक सेल इनवॉइस शो होगा जिसमें कि इलेवन थाउजेंड एट हंड्रेड का डेबिट साइड में शो हो रहा है, यानी कि हमें उनसे लेना है। अब यहाँ पे जो सुमन सैलरी अकाउंट था पेबल का, तो यहाँ पे शो हो रहा है हमें फिफ्टी थाउजेंड उनको सैलरी पे करना है। तो इसी में हमें एडजस्ट करना है जो हमने सेल किया है। तो यहाँ पे एक एडजस्टमेंट की एंट्री हम पास करेंगे जिसके थ्रू सुमन का लेजर नील हो जाएगा और सैलरी पेबल भी कम हो जाएगा। तो यहीं से ऑल्ट ए प्रेस करेंगे, जर्नल वाउचर को आपको सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद हम सबसे पहले डेबिट क्या करेंगे, सुमन सैलरी पेबल अकाउंट को हम कर लेंगे डेबिट और डेबिट का जो अमाउंट है, जो सेल बिल का अमाउंट है इलेवन थाउजेंड एट हंड्रेड, इस अमाउंट से हम डेबिट करेंगे और जो सुमन जो सेल्स वाला लेजर है उसको हम कर देंगे क्रेडिट। इस तरीके से एडजस्टमेंट की एंट्री हमने पास कर ली है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जो सुमन सैलरी पेबल अकाउंट है वहाँ पे thirty eight thousand three hundred में शो हो रहा है। सुमन का अकाउंट में शो करती हूँ जो हमने सेल के लिए यूज़ किया था। तो यहाँ देखिए एडजस्टमेंट एंट्री के थ्रू ये लेजर नील हो चुका है। अब यहाँ पे जो सुमन की बैलेंस सैलरी है फिफ्टी थाउजेंड में से जो उन्होंने परचेस किया था इलेवन थाउजेंड एट हंड्रेड, उसमें से जो बैलेंस उसका बचता है 38,200, तो इतना हम पे कर देंगे। ऑल्ट ए प्रेस कर लीजिए, राइट हैंड साइड से पेमेंट वाउचर आपको सेलेक्ट कर लेना है, एफ टू प्रेस करके डेट चेंज कर लीजिए। Suman salary payable account debit हो जाएगा और यहाँ पे एस बी आई बैंक जो है वो क्रेडिट हो जाएगा और इसको हम सेव कर लेंगे। अब आप देखेंगे जो सुमन सैलरी पेबल अकाउंट है वो भी नील हो जाएगा। इस तरीके से आप भी मेंटेन कर सकते हैं। अगर आपके एम्प्लॉय कंपनी से कुछ प्रोडक्ट लेते हैं, कोई सामान लेते हैं और कहते हैं कि उसको सैलरी में एडजस्ट कर लीजिए, तो इस तरीके से आप एडजस्ट कर सकते हैं। सबसे पहले सेल इनवॉइस बनाइए, फिर उसको एडजस्ट कर लीजिए।